एका दशी के दिल जब आप जल शंकर को चड़ाने तो रोजी जाए जब एका दशी का दिन रहे और शंकर जी के मंदिर में आप जल समर्पित करें तो तीन वाल मुख से स्वधा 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 या स्वधा इस त्रोत का पाट जिसमें 12 लोग दो चार हैं पैसा तो आ रहा ह पर घर में टिक नहीं रहा, डॉक्टर में, पुलिस में, एक्सिडेंट आदिक में, कहीं गलत जगा पर, वैसन में अगर पैसा जा रहा है, जुए में मान सहार मदिरा पान या कहीं आया पैसा, पैसा आने में कमी नहीं आ रहा है, पर टिक नहीं रहा, रुक नहीं रहा, कोई म जल में मात्र साथ बेल पत्री डाल कर जो नंदिश्वर भगवान अर्था जो संकर जी के शिवलिंग के सामने नंदी होता है उस नंदी के चरण पर गंगा का जल चड़ा कर बेल पत्री शिव पर समर्पित कर देता है उसके घर में रुपिया रुकना चालू हो जाता है फिर वो गलचगा पर नहीं जाता गलत इस्थान पर वो धन जाएगा ही नहीं तुने सब्सक्राइब मांग तुझे क्या चाहिए एक आदशी ने बगवान विष्णु से कहा नात प्रभू वर देदो मृत्यू लोक में जो मनुष्य मेरा ब्रत करेगा चाहे जल्चर थल्चर व अगर एकादशी का ब्रत करेगा तुर्भू उसके यहां धन धान बेभव सुक संपदा बढ़ेगी और उस जीवात्मा को नरक नहीं भोगना पड़ेगा सीधे बेकुंत का उसको वास मिलेगा जब जीवात्मा को लेकर चला जाएगा यम के दूत जब बंदी बनाकर ले ज जा रहे होंगे तब मुझे वर्दो कि में इसका हाथ पकड़ कर बेतन्नी से पार उतार कर सारे नरकों से निकालती हुई आपके धाम में लेका रहां भगवान ने वर्दे दिया तथास्तू हे एकादशी सुनो मृत्यू लोग का मनुष्य अन्न का त्याक करकर क्योंकि अन एकादशी के दिन जो मनुष्य तुमारा भरत धारन करेगा उस वरत को करेगा और उस वरत को धारन करेगा उसकी मनों कामना फून होकर वो मेरे ही धाम को जाएगा यह तो हुआ एकादशी के जन्म की कथा एका दशी के दिन गंगा के जल में मात्र साथ बेलपत्री डालकर जो नंदी श्वर बगवान अर्था जो शंकर जी के शिवलींग के सामने नंदी होता है उस नंदी के चरण पर गंगा का जल चड़ाकर बेलपत्री शीव पर समर्फित कर देता है उसके घर में रुपिया पर नहीं जाता गलत स्थान पर वो धंग जाएगा ही नए उसको दंग के लिए संपदा के लिए और ताज जिसका वेपार नहीं चलता जिसके घर में पैसा नहीं आता या नोकरी नहीं लग रहे हैं आप कर रहे हो जगा जगा जाकर और उसको किसीं भी नरायन के मंदिर में राम खृश्च शुव और शंकर नहीं राम कृष्चन मhernya भगवान भिश्चाथ अदिक जितने नरायन के मंदिर हैं उस मंदिर में किसी भी पातर में एक चोटें से पातर में उसको भर चर रहे आते हैं हारत उससे भी जॉब सर्विस नोकरी में सपलता प्रापती वह नी तरव में कांट और में कि पर एक रोती में थोड़ा सा मीठा रख कर सोम पिप्र का नाम लेकर यदि गाये को खिला दिया जाता है तो अगर कोई पूर्वज़ प्रेयत योनी में भी पड़ा हुआ होता है भटक रहा होता है जिसको पिंड नहीं मिला जो अचानक मर गया होता है अधोगती में चले गया सोम पित्र का नाम लेकर रोटी में पूड़ी में मीटा रख कर अ限ら गरगाय Cost γता ही इस्की पुण्नेता है ऐसा क्या है कासी में जो उसकी पुण्णेता मानी जाई कौन है ये जो भगवान नारायन तक एकादशी का बरत करते है सुबदराजी को भगवान जगनात ने जगदीश ने एकादशी का बरत कराया था बदिन नारायन भगवान को माता लच्मी ने एकादशी का बरत कराया था क्यों चंदरायन एकदशी बरत केbs घाके ब्रत करने पर भगवान नरयाइन भी जिसबे करते हो वह मaient लच्मी जिसका ब्रत करती हो ओकाकई रफ्चकंद पुरान का सुन्दर चातुरमा सिखंड के अंतरगदवनन आया है महाराज एक बार भगवान विश्णू आनंद में विराज मान थे पदमावती और मातलच्मी दोनों उनके पास में विराजी हुई थी भगवान लच्मी और पदमावती दोनों बेटी है एक सिर के पास एक चरण के पास कुछ समय बाद वहीं पर बनमदेव का आगमन हुआ और ब्रह्मा जी आगमन पाकर भगवान नारायन पदमावती से लगकर उठे और उठकर लच्मी की और जुके जुकने पर इन तीनों के समागम से भगवान नारायन के फिरदये चित्त से एक कन्या ब्रगठ हो गए औस इसके गुन इतने परबल थे वो दस गुन उसके बड़े परबल थे कि वह एका जिसको नीहार दी थी उसको सμपदावान बनाते थे जिसको देख लेती थी उसके जीवन में वो आनन्द के अनवुक्तिया खरा द दिती नादी उस मारग के द्वार खोल देती है एका का पुन्य इतना पुन्य प्रक्षर अब पाधमाबती और लच्मी ने कहा महराज यह बेटी आपके द्वारा निर्मित हुई है इसका कंजयादान करना चाहित हमारे यह हिंदु-धर्मे में इसको बने इन्द्र करें इसको दें एका किसको किसको करी जाए है पुन्नेता किसको दी जाए है अगवान नरेड ने उसी समय लच्मी और पदमा से पूछा तुम एकादशी के दिल जब आप जल शंकर को चड़ाने तो रोजी जाए जब एकादशी का दिन रहे और शंकर जी के मंदिर में आप जल समर्पित करें तो तीन मान मुक्स सद्रोबर शत्रोबर जिसमें बारश लूबुरण दो चारें पैसा तो आ रहा है पर घर में ठेक नहीं रहा छॉक्ने में पुलिस में एक्सिदेंटादीक में कहीं गलत जगापर वैसन में अगर पैसा जा रहा है जुए में मान सहार मदिरा पान यह कहीं आया पैसा पैसा आने में कमी नहीं आ रहा है पर टिक नहीं दा रुक नहीं दा कोई मांगने आ गया दे दिया फिर महा से अपने पास नहीं आ रहा है अपन कहरा है यह हमारे पैसा लोटा दो नहीं आ रहा है तो महारा शिव महापुरा के गणगा के जल में मात्र साथ बेलपत्री डालकर जो नंदिश्वर बगवान अर्था जो शंकर जी के शिवलिंग के सामने नंदी होता है उस नंदी के चरण पर गंगा का जल चड़ाकर बेलपत्री शीव पर समर्पित कर देता है उसके घर में रुप्या रुकना चालू हो मांग तुझे क्या चाहिए एक आदशी ने बगवान विष्णु से कहा नात रभू वर देदो मृत्यू लोक में जो मनुष्य मेरा ब्रत करेगा चाहे जल्चर थल्चर बायूचर या संसारिक मनुष्य मेरा अगर एक आदशी का ब्रत करेगा रभू उसके यहां धन धान बेभव सुक संपदा बढ़ेगी और उस जीवात्मा को नरक नहीं भोगना पड़ेगा सीधे बेकुंत का उसको वास मिलेगा जब जीवात्मा को लेकर चला जाएगा यम के दूत जब बंदी बना कर ले जा रहे होंगे उस जीवात्मा को जिसके परांड चुटे होंगे यम के दूत जब बंदी बना कर ले जा रहे होंगे तब मुझे वर्दो कि मैं इसका हाथ पकड़ कर बेतन्नी से पार उतार कर सारे नरकों से निकालती हुई आपके धाम मेले का रहां भगवान ने वर्दे दिया तथास्तू हे एकादशी सुनो मृ एकादशी के दिन जो मनुष्य तुमारा व्रत धारन करेगा उस व्रत को करेगा और उस व्रत को धारन करेगा उसकी मनों कामना पून होकर वो मेरे ही धाम को जाएगा यह तो हुआ एकादशी के जन्म की कथा एकादशी के दिन गंगा के जल में मात्र साथ बेल पत्री टाल पर जो नंदिश्वरबदवान अर्थात जो शंकरजी के शिवलिंग के सामने नंदी होता है उस नंदी के चरण पर गंगा का जल चड़ाकर बेल पत्रिशिव पर समर्फित कर देता है उसके घर में रुपिया रुकना चालू हो जाता है तिर वो गलत जगापर नहीं जाता ग दोस्ति हो रही है। को रही है। लिए यहां पर जो धन वी प्रयास के जाता है। उसके लिए विश्णूपदी के लिए करते मादे जैसे गंगा के जल में तुल्सी के ग्यारा पत्ते डाले जाते है और उसको किसी भी नराएन के मंदिर में राम कृष्ण शिव राम कृष्ण भगवान विश्णु अधिक जितने नारेन के मंदिर उस मंदिर में किसी भी पात्र में एक चोटे से पात्र में उसको भरतर रखी आते हैं महारत उससे भी जौब सर्विस नोकरी में सफलता प्राप्त हो जाती है पंतु वह कुछ देर तक पात्र को रखा जाता है फिर वही पात्र का जल किसी भी विरक्ष के नीचे डाल दिया जाता है उससे भी नोकरी के लिए फायदा में गंगा का जल को सद्रण नहीं तस्मीन एक अधिशी और द्वादस इन तीन कितियों पर एक रोती में थोड़ा सा मीथा र पर यदि गाये को खिला दिया जाता है तो अगर कोई पूरवज़ प्रेयत योनी में भी पड़ा हुआ होता है भटक रहा होता है जिसको पिंड नहीं मिला जो अचानक मर गया होता है अधोगती में चले गया होता है उस जीव की मुक्ति दस्मी एक अधशी और द्वादस यह तीन दिन सोमप पित्र का नाम लेकर रोटी में पूरी में मीठा रपकर अगर गाये को फुला किया जाता है यह तीन दिन दिन तक तो वो पित्र कभी भाटकते नहीं है उनको मुक्ति प्राप्र हो जाता है एका दशी के दिल जब आप जल शंकर को चड़ाने तो रोधी स्वधा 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 यह स्त्रों स्वधा इसन में बारस दुश नोслब कि फिखर है पैसा तो आ इस भी तक नहीं रहा है चाए को और फो यहार्त पैस को यहां जुए में मान सहार मदिरा पान यह कहीं आया पैसा पैसा आने में कमी नहीं आ रहा है पर टिक नहीं दा रुक नहीं दा कोई मांगने आ गया दे दिया फिर महां से अपने पास नहीं आ रहा है अपन कहरें यह हमारे पैसा लुटा दो नहीं आ रहा है तो महारा श्रिम महापु अर्था जो संकर जी के शिविलिंग के सामने नंधी होता है उस नंधी के चरण पर गंगा का जल चड़ा कर बेलपत्तरी शीव पर समर्पित कर देता है, उसके घर में रुपिया रुकना चालू हो जाता है फिर वो गलत जगह पर नहीं जाता गलत इस्थान पर धन जाएगा ही नहीं तुने मांग तुझे क्या चाहिए एकादशी ने बगवान विष्णु से कहा नात प्रभू वर देदो मृत्यू लोक में जो मनुष्य मेरा ब्रत करेगा चाहे जल्चर थल्चर वायूचर या संसारिक मनुष्य मेरा अगर एकादशी का ब्रत करेगा प्रभू उसके यहां धन धान बेभव सुक संपदा बढ़ेगी और उस जीवात्मा को नरक नहीं भोगना पड़ेगा सीधे बेकुंत का उसको वास मिलेगा जब जीवात्मा को लेकर चला जाएगा यम के दूत जब बंदी बना कर ले जा रहे होंगे उस जीवात्मा को जि तब मुझे वर्दो कि मैं इसका हाथ पकड़ कर बेतनी से पार उतार कर सारे नरकों से निकालती हुई आपके धाम मेले का रहां बगवान ने वर्दे दिया तथास्तू हे एकादशी सुनो मृत्यू लोग का मनुष्य अन्न का त्याक करकर क्योंकि अन्न में एकादशी के दिन पाप पुरुष रहता अन्न का त्याक करकर एकादशी के दिन जो मनुष्य तुमारा व्रत धारन करेगा उस व्रत को करेगा और उस व्रत को धारन करेगा उसकी मनों कामना पून होकर वो मेरे ही धाम को जाएगा यह तो हुआ एकादशी के जन्म की कथा लेक आदशी के दिन गंगा के जल में मात्र साथ बिलपत्री डाल कर जो नंदी श्वर बगवान अर्था जो शंकर्जी के शिविलिंग के सामने नंदी होता ए उस नंदी के चरन पर गंगा का जल चड़ा कर बिलपत्री शिव पर समर्भित कर देता है उसके घर में रुप्या रुकना चालू हो जाता है और वो गलत जगह पर नहीं जाता लिए करना इक पड़न के लिए हैं मैं लिए नियुक्त इसका जिसका बेपार नहीं चलता जिसके घर में पैसा नहीं आता या नोकरी नहीं लग रहे हैं या सर्वीस नहीं लगरें reference तो चाली और यहाँ पर विश्क गंगा के चलमें तुलसी के क्यारा पत्त्त्त आले जाते हैं और उसको किसी वी नारयन के मंदिर में अनकि यहां राम्कृिष्ण भगवन लिश्नु एक्ट उस मंदिर में किसी भी पात्र में एक चोटे से पात्र में उसको भर कर रखी आते हैं महारत उससे भी जॉब सर्विस नोकरी में सफलता प्राप्त हो जाती है पंत वह एक अधशी को होता है कुछ देर तक पात्र को रखा जाता है फिर वही पात्र का जल किसी भी विरक्ष के रोती में थोड़ा सा मीठा रख कर सोमप पित्र का नाम लेकर यदि गाये को खिला दिया जाता है तो अगर कोई पूर्वच्व प्रेयक योनी में भी पड़ा हुआ होता है भटक रहा होता है जिसको पिंग नहीं मिला जो अचानक मर गया होता है अधोगती में चले गया हो दुनाघा यह जाता है उस चीव कि मुकती डसमी एकादशी और दौध यह तीन दिन सोमप पित्र का नाम लेकर रोटी में पूर्य में मीठा रख रख कर गर गाय तो पुलाधिया जाता ही दिन दिन तो वो पित्र को भी भटकते नहीं है उनके मोप्टी प्राप्र हो जाता नोग निन एक अद्रशी है कौन कि गो इसकी इतनी प्राधनता है कiosis만 श्ची पुन्यताई एसा क्या है कदसी में जो सिंप्ध पुन्यता मानी जाए और यह जो भगवान नारायन तक एकादशी का ब्रत करते हैं सुबद्राजी को भगवान जगनात ने जगदीश ने एकादशी का ब्रत कराया था बद्र नारायन भगवान को माता लच्मी ने एकादशी का ब्रत कराया था क्यों चंद्रायन एकादशी ब्रत की माता एकादशी है कौ तो कहा जिसको भृत करने पर भगवाद नारयन भी जिसका भरत करते हो भगवाद माता लच्मीं जिसका भृत करती हो वो एकादशी है कौन तो शास्त्र वंदन करता है महराज इसकंद पुराण का सुंदर चातुरमा सिखंड के अंतरगत वंदन आया है महराज एक बारत भगवान विश्णु आनंद में विराज मान थे पदमावती और माता लच्मी दोनों उनके पास में विराज हुए थी कुछ समय बाद वहीं पर बनमदेव का आगमन हुआ और ब्रह्मा जी आगमन पाकर भगवान नारायन पादमावती से लगकर उठे और उठकर लच्मी की और जुके जुकने पर इन तीनों के समा समा गम से भगवान नारायन के फिर्दय चित्त से एक कन्या प्रगट हो गई उस कन्या का नाम एका नाम था एका अब दस उसके गुन इतने परबल थे ,वो दस गुन उसके बड़े परबल थे कि वो एका जिसको निहारती थी उसको संपदावान बनाते थी जिसको देख लेती थी उसके जीवान में वो आनंद की अनबुख्तियां करा देती एका जिस मार्ग से जाती थी उस मार्ग के द्वार खुल देती एका का पुन्य इतना इतना पुन्य प्रक्र पदमाबती और लच्मी ने कहा महराज ये बेटी आपके द्वारा निर्मित हुई है इसका कन्यादान करना चाहिए हमारे हिंदु धर्मे में रीती है जिस दिन कन्यादान करा जाता है उस दिन बिरत रखा जाता है अब देना करें लेका निर्मateurs नेकिंड करें किसको दें भग अगा या निर्टां किसको करी जाए पुन्यता किसको बली जाए चाहिए विभागवान न नयरेंड ने उसी समय लक्षमी और पदमा से पूच्छा found एका दशी के दिल जब आप जल शंकर को चड़ानें तो रोजी जा ज़ा जब एका दशी का दिन रहे है और शंकर जी के मन्दर में आप जल समर्पित करें तो तीन वाद मक्स सौधा स्वधा स्वधा या स्वधा इस तोध पाड़ा जिसमें 12 लुप तो माराज शिव महापुरान की कथा करती है एकादशी के दिन गंगा के जल में मात्र साथ बेलपत्री डाल कर जो नंदिश्वर भगवान अर्था जो संकर जी के शिवलिंग के सामने नंदी होता है उस नंदी के चरण पर गंगा का जल चड़ा कर बेलपत्री शिव पर समर्पित कर देता है उसके घर में रुपिया रुकना चालू हो जाता है फिर वो गलत जगह पर नहीं जाता गलत इस्थान पर वो धन जाएगा ही नहीं तुने समिभार की मांग तुझे क्या चाए एकादशी ने बगवान विष्णू से कहा नात रभू बर दे दो मरत्यू लोक में जो मनुष्य मेरा ब्रत करेगा चाहे जल चर थल चर वायू चर या संसाइड़ ने नहीं जाएगा